Hello and welcome to my YouTube channel. जैसा कि आपको पता है, हमने यूनिट सेकंड कंप्लीट किया है, सॉरी यूनिट फर्स्ट का दूसरा टॉपिक, और आज हम तीसरा टॉपिक पे लेक्चर्स कर रहे हैं। उसमें हमने पहले सोशल कंट्रोल को सीखा। तो आज आप लोग इस लेक्चर में क्या सीखोगे, इस वीडियो में आप क्या सीखोगे? पहले आप इस वीडियो में Folkways सीखोगे, और उसके बाद Folkways पहले किसने दिए हैं, कौन से सोशोलॉजिस्ट ने ये कंसेप्ट दिया है, उसके बाद आप समझोगे इनकी Social Importance क्या है, कि सोशोलॉजिकली ये कितने इंपॉर्टेंट है, समाज में ये कितने ज़रूरी है, और उसके बाद इनकी इंपॉर्टेंस और इनका नेचर। ठीक है, तो चलते हैं और समझते हैं कि Folkways क्या होते हैं। जैसे कि आपको पता है, हमें norms, values, folkways and morals समझने हैं, तो पहले हम Folkways को समझेंगे। Folkways क्या होते हैं? Folkways में आपको पहले यूज याद रखना है, term introduced into the sociological literature by, term को इंट्रोड्यूस किसने किया सोशियोलॉजी में, सोशियोलॉजिकल लिटरेचर, सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी के बुक्स में, बाय विलियम जी समर। ठीक है, डब्ल्यू जी समर भी हम जिसे बोलते हैं, William G Summer in a book, जो इसकी बुक है विथ अ टाइटल, जिसका टाइटल क्या है, Folkways। पब्लिश कब हो गई? 906। ये आपको पहले याद रखना है। इस टर्म को सोशियोलॉजिकल लिटरेचर में किसने लाया पहले? विलियम जी समर ने। बुक का नाम Folkways, पब्लिश्ड 906, 1906 सॉरी। अच्छा, वर्ड, इस वर्ड का मतलब क्या होता है, इसकी लिटरल मीनिंग क्या है? Literally means the way of folk. Literal meaning आप याद रखिए, the way of folk. उसका क्या मतलब होता है? देखिए, फोक का मतलब होता है, folk means people, simple. Ways means behavioural habits, ways means behavioural habits. जब दोनों को मिलाएँगे तो क्या बनेगा? Folkways. Folkways बनेगा बिहेवियरल हैबिट्स ऑफ पीपल। वो आदत, बिहेवियर के जो आदत है लोगों के, जो रोजमर्रा रोजमर्रा जिंदगी में आप बिहेव करते हैं, वो जो आपके आदत है उनको हम Folkways बोलते हैं। सिंपल टर्म याद क्या रखनी है, Folkways means behavioural habits of people. आदत जो आपके जिंदगी के हैं, रोजमर्रा जिंदगी के, उनको हम क्या बोलते हैं? Folkways बोलते हैं। समझ आया? सिंपल टर्म में कोई टफ नहीं है, लेकिन बट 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 आपको क्या याद रखना है? आपको याद रखना है expect, accepted, sorry, accepted ways of behaviour. लेकिन बिहेवियरल हैबिट्स जो आपके आदत है रोज़मर्रा ज़िंदगी के, लेकिन एक्सेप्टेड एक्सेप्टेड का मतलब क्या होता है? बोलोगे sir accepted ways of behaviour का मतलब क्या होता है? जो सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, वो आदत जो सोसाइटी में एक्सेप्टेड है, यानी positive behavioural habits, positive habits. आपका कोई नेगेटिव हैबिट होगा जो सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती है, वो Folkways में नहीं आएगा। याद रखना, एक्सेप्टेड वेज ऑफ बिहेवियर यानी जो सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, लाइक आपकी ईटिंग, आप किस तरह से खाना खाते हो, जो सोसाइटी एक्सेप्ट करती है आपको इस तरह से खाना खाना है, खाना के टाइम आपको शोर नहीं करना है, बाय डिसिप्लिन खाना है। अगर कोई जैसे कोई आपके सामने होगा वो पहले खाएगा या किसी चीज़ में कुछ लेगा तो लेने दीजिए, आप अपना हाथ पीछे कीजिए, ठीक है, जो हमें सिखाया जाता है ये चीज़ें ठीक है। उसका मतलब क्या होता है? एक्सेप्टेड। अब अगर आप एकदम से जानवरों की तरह खाओगे तो वो एक्सेप्टेड सोसाइटी नहीं करेगी, तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम Folkway कहेंगे? No no no, that is not a folkway. Behavioural habits, जिंदगी के आदत, जो लोगों के आदत है रोजमर्रा जिंदगी के, लेकिन एक्सेप्टेड वेज ऑफ बिहेवियर जो सोसाइटी एक्सेप्ट करती है, आपकी सोसाइटी एक्सेप्ट करती है। इसमें एग्जाम्पल्स क्या याद रखने हैं आपको? Folkways वे ऑफ ईटिंग, खाना खाने का तरीका, बात करने का तरीका, ड्रेसिंग करना, जो आप कपड़े पहनते हैं, जो सोसाइटी आपको, जो आपकी सोसाइटी उन चीज़ों को एक्सेप्ट करती है, ठीक है, acceptable ways of behaviour. Greetings करना, आपकी सोसाइटी में क्या ग्रीटिंग्स होती है, हेलो, हाय, नमस्ते, अपने अपनी सोसाइटी में, अपने अपने ग्रुप्स में, कम्युनिटी, हेलो, हाय, नमस्ते, सलाम, ठीक है। सो एक्सेप्टेड, इनको हम सभी को क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं folkways, behavioural habits of people. Simple है, कोई टफ कंसेप्ट नहीं है। ये लाइन भूल मत जाना, इस लाइन को स्कैन करके रखना आंखों में। उसके बाद डेफिनेशन को समझते हैं कि डेफिनेशन क्या है इसमें। तो विलियम जी समर की ही डेफिनेशन को समझते हैं। उसने क्या कहा? Folkways रिप्रेजेंट, Folkways रिप्रेजेंट करते हैं किसको? मैन्स को, यानी इंडिविजुअल्स के यूनिक, जो उसके अलग मीन्स, क्या यूनिक मीन्स ऑफ एडॉप्टिंग, जो वो एडॉप्ट करता है किसके लिए? हिमसेल्फ, खुद करता है, टू the environment. Environment क्या है? जो आपके इर्द गिर्द में है। तो जो भी Folkways क्या करते हैं रिप्रेजेंट, ये इंडिविजुअल के यूनिक मीन्स ऑफ अडॉप्टिंग, जो वो अडॉप्ट करता है कुछ खास चीजें खुद करता है। क्यों वो चीजें अडॉप्ट करता है? क्योंकि वो एनवायरनमेंट में उससे फिट होता है। समझ में आया? एनवायरनमेंट में फिट कैसे होगा, सोसाइटी में कैसे फिट होगा? जैसे ड्रेस पैटर्न उस एनवायरनमेंट में फिट होना, ठीक है। उसके बाद ईटिंग, उस अराउंड द उसके अराउंड है उसमें फिट होना, उसके हैबिट्स, वो आदत, वो यूनिक क्वालिटीज वो वो अडॉप्ट करता है ताकि वो उस एनवायरनमेंट में फिट हो जाए। वे ऑफ टॉकिंग, किस तरह से बात करेंगे, ठीक है। तो उस एनवायरनमेंट में इसीलिए विलियम जी समर ने कहा Folkways represent man is unique, individuals के कुछ यूनिक मीन्स ऑफ अडॉप्टिंग, जो वो अडॉप्ट करते हैं, फॉलो करते हैं, क्यों, हिमसेल्फ, ताकि वो उस एनवायरनमेंट में क्या हो जाए, फिट हो जाए, उनको हम बोलते हैं Folkways, ठीक है। गिलन ने क्या कहा, इसने कहा Folkways are behaviour patterns, जो बिहेवियर के पैटर्न्स होते हैं ऑफ एवरीडे लाइफ, रोजमर्रा जिंदगी के, विच जनरली अराइज, ये जनरली अराइज होते हैं और अनकॉन्शियसली इन ए ग्रुप, एक ग्रुप में, ठीक है, सिंपल। Then उसके बाद हमें क्या समझना है, nature of the Folkways, Folkways का नेचर क्या है। Product of the group, social in nature, number one social in nature, मतलब ये समाज में होते हैं, समाज में बनते हैं। Products of the group life, जिस ग्रुप में आप रहते हो, जिन लोगों में आप रहते हो, वहीं पे ये बनते हैं। वाई क्रिएटेड, आप बोलो कि सर इनको क्यों क्रिएट किया जाता है, सोसाइटी इनको, ग्रुप्स इनको क्यों क्रिएट किया जाता है? By the group, by the group, ये ग्रुप इनको क्रिएट करता है, क्यों? क्योंकि सस्टेनेंस एंड मेंटेनेंस, ताकि आप सोसाइटी में सस्टेन कर सके और मेंटेन कर सके इन चीजों से खुद को, आप सोसाइटी में रह सके, आपकी लाइफ इजी हो जाए, ठीक है। नोट करके मैंने लिखा है इंडिविजुअल गेट सोशल रिकॉग्निशन। अच्छा आप बोलोगे सर अगर हम इन चीजों को फॉलो नहीं करेंगे तो उससे क्या होगा? उससे क्या होगा, अगर आप फॉलो करोगे इंडिविजुअल गेट सोशल रिकॉग्निशन, तो समाज आपको रिकॉग्नाइज करता है। क्या रिकॉग्नाइज करता है? बाय कंफर्मिंग द Folkways, कि समाज आपको रिकॉग्नाइज करता है कि ये हमारे ही समाज का रहने वाला है, ये हमारी ही सोसाइटी का रहने वाला, ये हमारे ही ग्रुप का रहने वाला है, ठीक है। इन चीजों को जब वो करता है, देखो एग्जाम्पल से मैं आपको समझाऊंगा कैसे। आप बोलोगे सर कैसे? अपने ग्रुप में जब आप खाना खाओगे, जैसे हम एग्जाम्पल खाते हैं हाथ से, तो जब आप हाथ से खाओगे तो डेफिनेटली जब आप हाथ से खाओगे तो इससे आपको एक रिकॉग्निशन मिलेगी कि ये किस ग्रुप का है। जैसे ही आप किसी जगह पे हाथ से खाना नहीं खाओगे, आपको कोई और इंस्ट्रूमेंट दिया जाएगा कि आप इससे खाना खाओगे, तो एकदम से आपको रिकॉग्नाइज किया जाता है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स है, लेकिन वो एग्जैजुरेटेड एग्जाम्पल्स है, उनको नहीं दे सकते as a student of sociology हम, लेकिन मैं आपको दूंगा कि जब किसी वीडियो में डिफरेंसेस दिखा, दिखाई जाती हैं, मॉडर्न, मॉडर्न नहीं, सॉरी that is a, मतलब एक मिस्टेकन कंसेप्ट है कि ये शहरों के रहने वाले, गांव के रहने वाले, तो उनको दिखाया जाता है ये खाऊं से हाथ से खाते हैं, तो इनको क्या दिखाया जाता है, ये थोड़े से, मतलब वो एक गलत मिस्टेकन मॉडर्निटी है कि ये इन चीज़ों से खाना खाते हैं, ठीक है। तो हमें क्या पता चलता है, हम सोशली रिकॉग्नाइज, हम एकदम से रिकॉग्नाइज करते हैं ये किस समाज का होगा, ये किस सोसाइटी का होगा, ये किस सोसाइटी, किस सोशल ग्रुप का होगा, ये किस सोशल ग्रुप का।
ठीक है, जो हमें कुछ चीज़ें दिखाई जिधर दैट मतलब this are not the realities, वो नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि वो रियलिटी नहीं होती है, बट टू सम एक्सटेंट कोई कोई दिखाता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा जब आप ये फॉलो करेंगे, इंडिविजुअल गेट सोशल रिकॉग्निशन, इसको समाज रिकॉग्नाइज करता है बाय कंफर्मिंग the Folkways. जब वो Folkways वहां के क्या करता है, अडॉप्ट करता है, उनके साथ चलता है, ठीक है। सोशल इन नेचर यानी प्रोडक्ट्स ऑफ ग्रुप लाइफ, ये सोसाइटी में बनते हैं, ग्रुप इनको खुद बनाता है। Second point, repetitive in nature, as social practice becomes a folkway. अब आप बोलोगे सर ये कैसे बनता है? एक सोशल प्रैक्टिस समाज में जब कोई चीज प्रैक्टिस होती है, प्रैक्टिस होती है, जब एक प्रैक्टिस करता है फिर बहुत सारे करते हैं, फिर सारा ग्रुप प्रैक्टिस करता है, तो उसका मतलब क्या है, वो ही फिर फोकवे बनता है, Folkways वही बनते हैं, ठीक है। जैसे when the majority of the people observe it constantly and regularly, continuously करते हैं उस चीज को, वही फोकवे बनता है, रिपीटेटिव। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे आप एग्जाम्पल देखो कि कोई हेयर स्टाइल है, कुछ कोई लड़के इसको फॉलो कर रहे थे, धीरे धीरे ये बढ़ रहा है, सभी सभी यानी कि बहुत सारे इसको फॉलो कर रहे हैं, धीरे धीरे सारा ग्रुप इसको फॉलो कर रहा है, सोसाइटी फॉलो कर रही है, तो हम क्या बोलेंगे धीरे धीरे ये क्या बन गया, ये बन गया फोकवे, यानी कि इसमें बहुत सारे लोग होने चाहिए, वो इस चीज को फॉलो करने चाहिए, ठीक है। Then unplanned origin, अब आप बोलोगे सर ये कैसे बनता है? ये अनप्लान्ड ऑरिजिन, अनप्लान्ड मतलब इसमें कोई प्लान नहीं किया जाता, हम ये चीजें करेंगे। They are automatically and unconsciously, ये ऑटोमेटिकली खुद ही आते हैं सोसाइटी में ये चीजें, इन पे कोई एफर्ट नहीं लगाता है, ठीक है। अनकॉन्शियसली किसने कहा था ये? Said by Sumner, William G Sumner ने ही ये कहा था, समनर, ठीक है। नोट करके मैंने लिखा not the result of any advance planning, इसमें आप कोई प्लानिंग नहीं करते हैं कि हम ये चीजें करेंगे ये चीजें करेंगे, नहीं, ये ऑटोमेटिकली आ जाती है और अनकॉन्शियसली आ जाती है ये चीजें। एग्जाम्पल मैंने जैसे आपको बताया हेयर स्टाइल। उसके बाद इनफॉर्मल एनफोर्समेंट, इनफॉर्मल एनफोर्समेंट का मतलब होता है one of the type of informal means of social control, जो मैंने इनफॉर्मल सोशल कंट्रोल आपको पढ़ाया था, ठीक है, कि इनको गवर्नमेंट या कोई ये ऑब्लिगेटरी नहीं है, जरूरी नहीं है, कोई फोर्स गवर्नमेंट इनको फोर्स नहीं करती है, ठीक है। नोट फॉर वायलेशन, अब आप बोलोगे सर अगर इनकी वायलेशन हो जाएगी तो, इनकी वायलेशन अगर हो जाएगी नो पनिशमेंट, इसमें कोई पनिशमेंट नहीं है, आप ये चीज़ें फॉलो भी नहीं कर सकते। जैसे आप अपनी सोसाइटी में कुछ ग्रुप देखोगे वो कुछ Folkways को फॉलो ही नहीं करते, जैसे, अ, Folkways में हेयर स्टाइल, अ, बात करने का तरीका, वो ये चीज़ें फॉलो ही नहीं करते, वो, वो कुछ और ही करते हैं, नहीं, ठीक है।
Then उसके बाद Folkways differ a lot. Folkways differ करते हैं society to society, group to group, differ from group to group and society to society. Society to society, group to group ये डिफर करते हैं, अलग अलग होते हैं। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं, hair short in European society. European society में कोई मतलब जो फीमेल है वो शॉर्ट भी हेयर रखती है, यानी बाल छोटे भी रख सकते हैं। लेकिन हमारे जो साउथ एशियन सोसाइटीज़ में क्या होता है, यहाँ यहाँ की जो फीमेल्स हैं वो लॉन्ग यानी उनकी जो हेयर होते हैं, बाल होते हैं, वो बहुत लंबे होते हैं, ठीक है। जैसे हम यहाँ हा, खा, हाथों से खाना खाते हैं तो वो हाथों से नहीं खाना खाते, उनके Folkways अलग है, हमारे Folkways अलग है। नोट करके मैंने लिखा है Folkways vary with age भी करते हैं कि जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनमें कुछ बिहेवियरल हैबिट्स अलग होते हैं और छोटे जो होते हैं उनमें बिहेवियरल हैबिट्स अलग होते हैं, ठीक है। जेंडर, सेक्स को लेकर भी फीमेल्स में कुछ अलग होते हैं और जो मेल है उनमें अलग होते हैं। जो अदर जेंडर्स होते हैं, थर्ड जेंडर जो होता है उनमें भी कुछ अलग क्या होते हैं, उनमें भी कुछ अलग Folkways होते हैं, तरीके, यानी उनके बिहेवियरल हैबिट्स भी अलग होते हैं। Almost in all the places, सब जगह they vary according to social status. Social status के मुताबिक भी ये वेरी करते हैं कि अगर आप हायर स्टेटस से, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था ब्राह्मण्स, उनके बिहेवियरल हैबिट्स अलग होते हैं, शूद्र के अलग होते हैं, वेश के अलग होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया ब्राह्मण ये मुस्लिम्स में अशरफज अजलफज उनके अलग होते हैं, इनके अलग होते हैं। स्टेटस में भी, सोशल स्टेटस के मुताबिक भी ये अलग अलग होते हैं। अच्छा, they differ according to region. Region क्या सर, रीजन के मुताबिक यस, बिहेवियरल हैबिट्स आप जम्मू रीजन में जाओगे तो वहाँ अलग बिहेवियरल हैबिट्स होंगे, कश्मीर रीजन में आओगे तो अलग हैबिट्स होंगे, ठीक है, लद्दाख जाओगे तो वहाँ अलग है, कास्ट्स में भी अलग है, क्लास में भी अलग है और ऑक्यूपेशन में भी अलग है, ठीक है। उनके बिहेवियरल हैबिट्स अलग अलग होते हैं, कोई क्लास, कोई ऑक्यूपेशन है, कोई काम कर रहा है, उनमें भी अलग अलग होते हैं। Folkways are numerous, ये बहुत सारे होते, not possible for any to enlist, कोई भी इनको एनलिस्ट नहीं कर सकता, ये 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 होते हैं, ये बहुत सारे होते हैं। Folkways are subject to change. अब आप बोलोगे सर क्या ये चेंज होते हैं? यस, ये चेंज होते हैं। Change with a change in social condition, जब समाज में कंडीशन चेंज होती है, समाज चेंज होता है, तो Folkways बिहेवियरल हैबिट्स भी चेंज होते हैं। जैसे आप समझोगे कि आप किसी सोसाइटी में, रूरल सोसाइटी में रहे होंगे तो आपके कुछ बिहेवियरल हैबिट्स होंगे, जैसे ही आप अर्बन सोसाइटी में जाओगे तो आपके कुछ और बिहेवियरल हैबिट्स आए, आएंगे, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल से समझ समझाता हूँ आपको, जब आप किसी यूनिवर्सिटी में जाते हो या किसी शहर में पढ़ने जाते हो तो आपके बिहेवियरल हैबिट्स जो अपने गाँव में होते हैं या अपने घरों में होते हैं वो चेंज होते हैं, तो ये चेंज होते हैं according to the social condition. अच्छा, सम Folkways अंडरगो, अच्छा कुछ Folkways जो है उनमें चेंज होती है, बहुत सारे रैपिड चेंज, तेज चेंज होती है। जैसे समर ने कहा था उनको फैशन, फैशन बिहेवियरल हैबिट है ना एक, कि आप फैशन को फॉलो करते हो, तो ये जो है ये तेजी से चेंज होता है। जैसे इसमें ड्रेस पैटर्न, हेयर स्टाइल, ये बहुत तेजी से चेंज होता है, ठीक है।
नोट करके मैंने लिखा है। अच्छा, कौन से वो Folkways हैं जो बहुत कम स्लोली स्लोली चेंज होते हैं, ठीक है। Folkways related to the practicing related to family, family में जो Folkways होते हैं, जो बिहेवियरल हैबिट्स होते हैं, how to talk, how to eat, how to talk with the parents, ठीक है, ये बिहेवियरल हैबिट्स जो है ये ज़्यादा चेंज नहीं होते हैं, इनमें बहुत कम चेंज होती है। प्रॉपर्टी के रिलेटेड चेंज वेरी ऑफ्टन, ठीक है, इनमें बहुत कम चेंजेस होती हैं। Then after Social Importance, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Social Importance of the Folkways, समाज में क्या इंपॉर्टेंस है इनकी, जो हम सोशियोलॉजिकल एनालिसिस बोलते हैं कि Folkways जरूरी क्यों है सोसाइटी में, देखो क्यों। फाउंडेशन ऑफ वेरी कल्चर, हर किसी कल्चर के ये बेसिक होते हैं। कौन से बेसिक होते हैं? Folkways बेसिक होते हैं। इन्हीं से ऊपर जब Folkways धीरे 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 सब लोग फॉलो करते हैं, ग्रुप में फॉलो करता है, ये धीरे धीरे कल्चर बनता है। ये फाउंडेशन है और हर किसी कल्चर के। अच्छा, when individual fully assimilated they become personal habits. जब इंडिविजुअल इनमें इनको फुली फॉलो करता है, इनमें एसिमिलेट हो जाता है, ठीक है, जब इंडिविजुअल इनको फुली फॉलो करता है तो ये क्या बनते हैं, ये पर्सनल हैबिट्स बन जाते हैं आपके, आपकी जिंदगी में पर्सनल हैबिट बन जाते हैं। अच्छा, then they reduce much of our mental strain and nerve tension by helping us to handle social situation in a comfortable way. Folkways से क्या होता है, देखो Folkways मैंने आपको अभी बताया कि आप ग्रीटिंग्स करते हो। अब आपके मेंटल स्ट्रेन में ये होता है, कभी आपको बताया जाता है कि आप फलानी के पास जाओगे, लेकिन वहाँ आप पहली बार जा रहे हो, उनसे आप पहली बार मिलने जा रहे हो, तो बिहेवियरल हैबिट्स क्या है, पहले आप ग्रीटिंग्स करोगे, जब आप ग्रीटिंग्स करोगे तो आपके लिए सिचुएशन इजी बन जाती है कि आप उनके साथ कम्युनिकेट कैसे करें, ठीक है। बिहेवियरल हैबिट्स, कोई किसी को पा-, किसी को आपको रास्ता बताना है तो आप उनसे पहले ग्रीटिंग्स करोगे, सलाम करोगे या कुछ और करोगे, ठीक है, अपने अपने कल्चर के। तो उससे क्या होता है, आपकी जो मेंटल स्ट्रेन होती है, किसी को आपसे पहली बार मिलना है तो उसके साथ आप ग्रीटिंग्स करोगे, उसके बाद इजी हो जाता है। और जो नर्व टेंशन होता है आपके दिमाग में कि मैं कैसे बात करूंगा, वहाँ कैसे बिहेव करूंगा, किस तरह से उनसे बात करूंगा, कैसे खाऊंगा, तो जो आपके ये बिहेवियरल हैबिट्स होते हैं, Folkways होते हैं, ये आपको क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं to handle the social situation, ताकि ये आपको मदद करते हैं कोई भी सिचुएशन को हैंडल करने में, ठीक है, इन्हें कंफर्टेबल भी एक अच्छे तरीके से। जब आप बिहेवियरल हैबिट्स जो अच्छे बिहेवियरल हैबिट्स जो एक्सेप्टेड है, जो सभी फॉलो करते हैं, जब आप उनको फॉलो करते हैं तो इजीली आप कंफर्टेबल हो जाते हो। आप अभी सौ के बीच में खाना खा रहे हो तो बिहेवियर जो एक्सेप्टेड है वहाँ, जब आप उस तरीके से करोगे तो आप इजीली खुद को कंफर्टेबल बनाते हो, ठीक है। बहुत सारे फ्रेंड्स के साथ बात करते हो या किसी नए फ्रेंड से मिले तो इजी कंफर्टेबल जो बिहेवियरल हैबिट है उसको फॉलो करते हो तो इजी आप अकोमोडेट हो जाते हो वहाँ।
Folkways has become a universal character of human society. Sir क्या Folkways हर किसी सोसाइटी में होते हैं? यस, ये यूनिवर्सली आपको है, ठीक है। नोट करके मैंने लिखा नो सोसाइटी, कोई भी सोसाइटी एग्जिस्ट नहीं कर सकती है विदाउट देम। किसी भी सोसाइटी में अगर आप जाओगे तो Folkways आपको जरूरी मिलेंगे, कंपलसरी है, क्योंकि कोई भी सोसाइटी इनके बगैर एग्जिस्ट नहीं कर सकती है। बेसिक है। दे कंट्रीब्यूट ऑर्डर, ये भी कंट्रीब्यूट किसको करते हैं? ऑर्डर को, स्टेबिलिटी को। That is why हमने पहले सोशल कंट्रोल पढ़ा था, अब सोशल रिलेशंस। अच्छा, फिर उसके बाद human infants learn from the elders. आप बोलोगे सर कहाँ से सीखते हैं बच्चे, किन से सीखते हैं? एल्डर्स से सीखते हैं, अपनी सोसाइटी में सीखते हैं, अपने एल्डर जो आपके पेरेंट्स है, फैमिली में है, बड़े बुजुर्ग, वो आपको सिखाते हैं, ठीक है। कि इसको कभी-कभी बोलते हैं ना, इसको बात करने का तरीका नहीं है, तमीज़ नहीं है। What does it mean? वो जो बिहेवियरल हैबिट्स वहाँ होते हैं वो उसको फॉलो नहीं करता, उससे डाइवर्ट हो जाता है, ठीक है, जिसे हम सोशियोलॉजी में ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट बोलते हैं, कि आप उन चीज़ों को फॉलो नहीं करते हैं, ठीक है। They provide, वो क्या होता है ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट, जैसे बिहेवियरल हैबिट है हमारे, जब आप आओगे घर में आओगे तो घर में सलाम होगी, या आप आपसे आपके पेरेंट्स आपके बोलेंगे अच्छा कैसा एग्जाम रहा, तो आप बोलेंगे, या आप बोलोगे ठीक था, पेपर टॉप था, तो ये चीज़ें। अब आपसे बोलेंगे पेपर कैसा था, आप बोलेंगे कुछ और ही बोलेंगे, ठीक है। आप उसे बताएंगे कि पेपर कैसा था, आप बोलेंगे मैं, मैंने मूवी देखी। तो आपने जो बिहेवियर पैटर्न था उसको क्या किया, उसको ब्रेकअप किया, उसको बोलते हैं ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट। तो उससे क्या होगा, उससे क्या हो जाएगा, एकदम से जो सोशल सिचुएशन थी वो सोशल उसमें क्या हो जाएगा, टेंस हो जाएगा, ठीक है, उसे बोलते हैं breaching experiment. They provide predictability. अच्छा, इससे क्या होता है और they provide predictability to both of our behaviour and that of others. इन चीजों से, Folkways से हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं किसको, बिहेवियर को, and that of others, others के बिहेवियर को, कि ये लोग इस बिहेवियर, इस जो बिहेवियर पैटर्न है उससे हमें पता चलता है। जैसे ही वो बिहेव करेगा तो पता चलेगा आपको ये किस ग्रुप का है। खाना खा, खाना खा रहे हैं किसी होटल में आप, बहुत सारे लोग खा रहे हैं, ठीक है, बिहेवियर पैटर्न क्या है, सब बैठे हुए हैं, अच्छे से खा रहे हैं, ठीक है, कोई आ गया तो एकदम से जानवरों की तरह खा रहा है, तो आप एकदम से प्रिडिक्ट करोगे कि ये जो है ये इंडिविजुअल्स में से नहीं है, किसी जंगल वंगल से आया है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इसे प्रिडिक्ट होता है। या जैसे बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, कुछ लोग जैसे कुछ लोग राइस खा रहे हैं, बिहेवियर पैटर्न है इनका, राइस खाते हैं, या कुछ लोग, अ, रोटी खा रहे हैं उसके साथ कुछ और ले रहे हैं, तो एकदम से आपको कन्फाइन हो जाएगा ये किस ग्रुप का है, ये किस ग्रुप का है, तरीका खाने का या क्या खा रहा है, ठीक है, बात कर रहा है, वो आपस में बात कर रहे हैं, तो आप प्रिडिक्ट कर सकते हो ये किस ग्रुप का है, कहाँ से आया है, ठीक है।
अच्छा, कुछ एग्जाम्पल्स मैंने लिखे हैं यहाँ पे, आप बोलोगे सर एग्जाम्पल्स बहुत सारे, बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने लिखे। ईटिंग ये भी होता है, ड्रेसिंग, प्लेइंग, लव अफेक्शन किसी को दिखाना, ठीक है, काइंड्स ऑफ ड्रेसेस पहनना, कपड़े धोना, ब्रश करना, रेगुलरली बात करना, यानी नहाना, बात रेगुलरली, रेस्पेक्ट एल्डर्स करना, ये सब किस में आते हैं, Folkways के एग्जाम्पल्स आते हैं। इनको एक दो बार देख लेना, ठीक है। तो ये हो गया Social Importance। इसी के साथ आज का लेक्चर भी ख़त्म होता है। तो होप कि आपको Folkways समझ आया होगा। आपसे जो फाइनल में गुजारिश है वो आपसे यही है कि वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और कमेंट्स करते रहिए। और सबसे ज़रूरी, अगर आपको किसी भी पॉइंट में कन्फ्यूजन होता है, आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है, तो प्लीज़ जो चैनल, जो चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है उसमें ज्वाइन ग्रुप को कीजिए और वहाँ मैसेज कीजिए, सर ये पॉइंट हमें समझ में नहीं है। उसके बाद टॉपिक ख़त्म होने के बाद मैं क्वायरीज़ का एक लेक्चर लूँगा जहाँ मैं आपको ये पॉइंट्स क्लियर करवा दूँगा, ठीक है। और उसके बाद सबसे एक जो क्वेश्चन रेगुलरली आ रहा है वो ये है कि सर क्या शंकर राव बुक ठीक है सिलेबस के लिए, सारा सिलेबस कवर अप हो जाएगा? That is not possible. ये सिलेबस जो है बहुत सारे टॉपिक्स से लिया गया है, बहुत ही आ, मतलब एक कॉम्प्लेक्स सिलेबस है, इसको एक बुक से निकालना या मिलना नॉट पॉसिबल है, ठीक है। Thanks, thanks to all of you.